नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Pariksha World के इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज हम योजनाओं का पार्ट टू कवर करने वाले हैं। कल हमने पार्ट वन में सौ बेहतरीन योजनाओं को कवर किया था तथा आज का हमारा जो पार्ट टू है इसमें हम लगभग डेढ़ सौ से ज़्यादा योजनाओं को कवर करने वाले हैं। इस प्रकार से दो वीडियो में हम लगभग आपके ढाई सौ योजनाओं को कवर कर देंगे। तो इन दो वीडियो को आपको बिल्कुल ध्यान से देखना है। एग्जाम देने से पहले इन दो वीडियो को रिवाइज करते रहना है, क्योंकि मैक्सिमम चांसेस हैं कि लेखपाल की परीक्षा में जो भी योजनाओं से प्रश्न पूछे जाएंगे इन दो वीडियो के अंदर से ही पूछे जाने के चांसेस हैं। तो इन दो वीडियो को कम से कम आप बार-बार रिवाइज करते रहिएगा। तो चलिए आज के सेशन को शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि आज का ये हमारा जो सेशन है इसमें हमने कौन-कौन से बेहतरीन योजनाओं को कवर किया हुआ है। बिल्कुल इत्मीनान से धैर्य रख कर बैठिएगा, क्योंकि थोड़ा सा लंबा यह वीडियो हो सकता है। इसमें हम डेढ़ सौ से ज़्यादा योजनाओं को कवर करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो पहली योजना आपके सामने है, त्वरित सिंचाई लाभ कार्यक्रम कब शुरू किया गया था? तो आप ध्यान से याद कर लीजिएगा, त्वरित सिंचाई लाभ कार्यक्रम आपका शुरू किया गया था वर्ष उन्नीस सौ छियानवे से संतानवे के दौरान। यहाँ पे थोड़ा सा और पीडीएफ क्लियर नहीं है तो यहाँ पे छियानवे से लेके आपकी संतानवे का आपका जो वित्तीय वर्ष था छियानवे संतानवे का, इसी के दौरान जो है आपकी जो त्वरित सिंचाई लाभ कार्यक्रम था उसको शुरू किया गया था। तो आप इसे याद कर लीजिएगा, वित्तीय वर्ष उन्नीस सौ छियानवे से संतानवे के दौरान, तो आप इसे याद कर लीजिएगा। अगला प्रश्न है, कमान क्षेत्र विकास कार्यक्रम कब शुरू किया गया था? इंपॉर्टेंट है। तो कमान क्षेत्र विकास कार्यक्रम आपका उन्नीस सौ चौहत्तर पचहत्तर के दौरान शुरू किया गया था। तब इसे याद याद रखिएगा, उन्नीस सौ चौहत्तर पचहत्तर के दौरान आपका कमान क्षेत्र विकास कार्यक्रम शुरू किया गया था। डेफिनेटली आपसे एग्जाम में प्रश्न यहाँ से देखने को मिल सकता है। आपका जो कमान क्षेत्र विकास कार्यक्रम था इसका उद्देश्य क्या था? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो इसका उद्देश्य था देश की बड़ी तथा मध्यम आकार की परियोजनाओं की सिंचाई क्षमता का तेजी से बेहतर उपयोग सुनिश्चित करना। यानी कि यह जो आपका कार्यक्रम था कमान क्षेत्र विकास कार्यक्रम, इसका मेन मोटिव था, मेन उद्देश्य था देश की जितनी भी बड़ी और मध्यम आकार की परियोजनाएं हैं उन परियोजनाओं की सिंचाई क्षमता का तेजी से बेहतर उपयोग सुनिश्चित करना इस क्षेत्र विकास कार्यक्रम यानी कि कमान क्षेत्र विकास कार्यक्रम का उद्देश्य था। तो उद्देश्य भी आप याद रखिएगा। कमान क्षेत्र विकास कार्यक्रम का पुनर्गठन एक अप्रैल 2004 को किया गया था और इसका नाम बदलकर क्या कर दिया गया था? तो एक अप्रैल 2004 में कमान क्षेत्र विकास कार्यक्रम का नाम कर दिया गया था कमान क्षेत्र विकास तथा जल प्रबंधन कार्यक्रम। इंपॉर्टेंट है, आप इसे नोट डाउन कर लीजिएगा। मरुस्थल विकास कार्यक्रम कब शुरू किया गया था? इंपॉर्टेंट है। तो आपका जो मरुस्थल विकास कार्यक्रम था इसको शुरू किया गया था वर्ष उन्नीस सौ सतहत्तर अठहत्तर के दौरान, आप इसे याद कर लीजिएगा। वर्ष उन्नीस सौ सतहत्तर अठहत्तर के दौरान आपका मरुस्थल विकास कार्यक्रम शुरू किया गया था। हंड्रेड परसेंट आपसे एग्जाम में पूछा जाने वाला प्रश्न है। और मरुस्थल विकास कार्यक्रम को एकीकृत कर दिया गया था कब? तो वाटर शेड विकास कार्यक्रम में, जो वाटर शेड विकास कार्यक्रम था उसी में आगे चलकर आपका जो मरुस्थल विकास कार्यक्रम था उसको एकीकृत कर दिया गया था। इंपॉर्टेंट है। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना कब से लागू हुई है? तो 1 अप्रैल 2016 से आपकी प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना लागू की गई है। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? 1 अप्रैल 2016 से आपकी प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना लागू की गई है। राष्ट्रीय कृषि अनुसंधान परियोजना कब लागू हुई थी? तो आप ध्यान से याद कर लीजिएगा, वर्ष 1988 में। कब? तो वर्ष 1988 में राष्ट्रीय कृषि अनुसंधान परियोजना लागू हुई थी। इंपॉर्टेंट प्रश्न है। राष्ट्रीय कृषि अनुसंधान परियोजना किस अंतर्राष्ट्रीय संस्था द्वारा वित्त पोषित है? तो आप ध्यान से याद कर लीजिएगा, राष्ट्रीय कृषि अनुसंधान परियोजना वर्ल्ड बैंक, विश्व बैंक के द्वारा जो है यह वित्त पोषित है। तो आप इसे याद कर लीजिएगा। अगला प्रश्न है, मक्का, दलहन, ऑयल पाम तथा तिलहन की एकीकृत योजना आइसोपाम कब शुरू की गई थी? यानी कि जो आइसोपाम है इसके अंतर्गत मक्का, दलहन, ऑयल पाम तथा तिलहन को सम्मिलित किया गया है तथा यह इन सभी चारों इंपॉर्टेंट फसलों का जो है यह क्या है एकीकृत योजना जिसका नाम है आइसोपाम। तो आइसोपाम को शुरू किया गया था 1 अप्रैल 2004 को। इंपॉर्टेंट प्रश्न है। राष्ट्रीय ई कृषि बाजार योजना कब घोषणा इसकी की गई थी? तो आप ध्यान से याद कर लीजिएगा, राष्ट्रीय ई कृषि बाजार योजना की घोषणा की गई थी 14 अप्रैल 2016 को। कब? तो 14 अप्रैल 2016 को आपकी राष्ट्रीय ई कृषि बाजार योजना की घोषणा की गई थी। राष्ट्रीय ई कृषि बाजार योजना का उद्देश्य क्या था? तो राष्ट्रीय ई कृषि बाजार योजना का उद्देश्य था किसानों को अपने उत्पाद बेचने के लिए अधिक विकल्प प्रदान करना। इंपॉर्टेंट है। मृदा स्वास्थ्य कार्ड योजना कब शुरू की गई थी? तो 19 फरवरी 2015 को जो है आपकी मृदा कार्ड, मृदा स्वास्थ्य कार्ड योजना शुरू की गई थी। डेट आपके लिए इंपॉर्टेंट है। मैं आपको एक बार बता दूँ कि जो डेट है उसको आप एकदम रट लीजिएगा, दिमाग में बैठा लीजिएगा कि मैक्सिमम चांसेस आपसे एग्जाम में डेट से रिलेटेड प्रश्न देखने को मिले, मैच द फॉलोइंग के रूप में, या डायरेक्ट आपसे डेट पूछी जा सकती है योजनाओं की। तो डेट तो आपको कंफर्म याद ही रखनी पड़ेगी, जितना हो सके उतना डेट को रटते चलिएगा योजनाओं की, मैक्सिमम चांस है कि आपसे एग्जाम में डेट ही पूछी जाएगी। अगला प्रश्न आपके सामने है, मृदा स्वास्थ्य कार्ड योजना का शुभारंभ कहाँ से किया गया था? तो राजस्थान का जो श्री गंगानगर जिला था यहीं से जो है आपकी मृदा स्वास्थ्य कार्ड योजना शुरू की गई थी। तो राजस्थान का श्री गंगानगर जिला। आपको बताना है कि यह जो आपकी मृदा स्वास्थ्य कार्ड योजना थी इसका उद्देश्य क्या था? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो इस स्कीम का उद्देश्य था कृषि भूमि में उर्वरकों के अत्यधिक इस्तेमाल पर अंकुश लगाना तथा पोषक तत्वों तथा उर्वरकों के उचित उपयोग का उत्पादकता, उपयोग द्वारा उत्पादकता बढ़ाना इस मृदा स्वास्थ्य कार्ड योजना का मेन उद्देश्य था। तो आप इसे याद रखिएगा, जो कृषि भूमि है, जो एग्रीकल्चर लैंड है, उनमें जो रासायनिक उर्वरक थे उनके उपयोग पर अत्यधिक उपयोग यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा जो रासायनिक उर्वरक उसमें आपके इस्तेमाल होते हैं रासायनिक उर्वरक, उन पर जो है अंकुश लगाना, लगाम लगाना तथा पोषक तत्वों तथा उर्वरकों से उचित उर्वरकों के उचित उपयोग द्वारा उत्पादकता को बढ़ाना इस मृदा स्वास्थ्य कार्ड योजना का मेन उद्देश्य था। एग्री उड़ान किसके द्वारा शुरू की गई थी? तो भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद की जो अनु, कृषि अनुसंधान प्रबंध अकादमी है उसी के द्वारा जो है आपकी एग्री उड़ान को शुरू किया गया था। एग्री उड़ान नामक पहल का उद्देश्य क्या था? तो आप ध्यान से याद कर लीजिएगा, एग्री उड़ान नामक पहल का उद्देश्य था खेतीबाड़ी में नए प्रयोगों और स्टार्टअप्स को बढ़ावा देना। तो आप इसे याद कर लीजिएगा, खेतीबाड़ी में नए प्रयोगों और स्टार्टअप्स को बढ़ावा देना एग्री उड़ान योजना का मेन उद्देश्य था। हरियाली परियोजना कब शुरू की गई थी? इंपॉर्टेंट है। तो हरियाली परियोजना आपकी शुरू की गई थी 27 जनवरी 2003 को, इंपॉर्टेंट है। 27 जनवरी 2003 को आपकी हरियाली परियोजना शुरू की गई थी। हरियाली परियोजना का उद्देश्य क्या था? वर्षा जल का संचलन, वृक्षारोपण, जल संग्रहण, परियोजना का क्रियान्वयन, ये सभी इंपॉर्टेंट उद्देश्य थे आपका हरियाली योजना के। तो आप इसे याद रखिएगा। प्रधानमंत्री युवा योजना कब शुरू की गई थी? तो 9 नवंबर 2016 को प्रधानमंत्री युवा योजना शुरू की गई थी, 9 नवंबर 2016। प्रधानमंत्री युवा योजना का मुख्य उद्देश्य क्या था? तो इस प्रधानमंत्री युवा योजना का मुख्य उद्देश्य था देश की युवा पीढ़ी को प्रोत्साहित कर उन्हें वैश्विक प्रतिस्पर्धा के लिए तैयार करना। प्रधानमंत्री युवा योजना का लाभ किस आयु वर्ग के युवा ले सकते हैं? तो 30 वर्ष से कम आयु के जो युवा उद्यमी हैं वे प्रधानमंत्री युवा योजना का लाभ उठा सकते हैं। तो इसके बारे में आप याद रखिएगा। केंद्र सरकार के द्वारा ग्राम पंचायत स्तर पर खाद्यान्न बैंक योजना कब शुरू की गई थी? तो केंद्र सरकार के द्वारा ग्राम ग्राम पंचायत स्तर पर जो है खाद्यान्न बैंक योजना शुरू की गई थी वर्ष 2002 में। तो इंपॉर्टेंट है, आप इसे नोट डाउन कर लीजिएगा, वर्ष 2002 में। अगला प्रश्न आपके सामने है, विधायक निधि लागू की गई थी कब? तो आपकी जो विधायक निधि थी यह लागू की गई थी वित्तीय वर्ष उन्नीस से निन्यानवे के दौरान। इंपॉर्टेंट है, आप इसे नोट डाउन कर लीजिएगा। सांसद स्थान स्थानीय क्षेत्र विकास योजना कब शुरू की गई थी? तो वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में जो है आपकी सांसद स्थानीय क्षेत्र विकास योजना शुरू की गई थी वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे, डेट आप याद रखिएगा। राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन का प्रारंभ किया गया था? तो आपका जो राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन था यह प्रारंभ किया गया था अक्टूबर 2007 में, इंपॉर्टेंट है, अक्टूबर 2007 में आपका राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन शुरू किया गया था। राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन में क्या क्या शामिल है? तो चावल, गेहूँ और दाल के उत्पादन वृद्धि करना यह शामिल था राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन में। तो आप इसे याद कर लीजिएगा। प्रधानमंत्री जनधन योजना कब शुरू की गई थी? इंपॉर्टेंट है। तो आपकी जो प्रधानमंत्री जनधन योजना थी इसको शुरू किया गया था 28 अगस्त 2014 को। डेफिनेटली आपसे एग्जाम में यहाँ से प्रश्न पूछा जा सकता है।
तथा आपकी यह जो प्रधानमंत्री जनधन योजना थी यह वित्तीय समावेशन पर आधारित, किस पर? वित्तीय समावेशन पर आधारित थी आपकी प्रधानमंत्री जनधन योजना। तो आप इसे याद रखिएगा। और प्रमुख उद्देश्य इसका क्या था प्रधानमंत्री जनधन योजना का? तो देश के सभी परिवारों की बैंक, बैंक तक यानी कि बैंकों तक पहुंच को सुनिश्चित कर उन्हें, अ, मतलब जितने भी देश के परिवार हैं उन सभी परिवारों की जो पहुंच है बैंक तक सुनिश्चित करना तथा प्रत्येक परिवार में प्रत्येक सदस्य का खाता खुलवाना इसका मेन उद्देश्य था, जिसके जरिए वित्तीय समावेशन को बढ़ावा मिले। तो आप इसे याद कर लीजिएगा, इसका उद्देश्य भी आपसे पूछा जा सकता है। प्रधानमंत्री जनधन योजना के तहत 28 फरवरी 2018 तक, अ, 18 तक कितने लोगों ने वित्त, अ, विभिन्न बैंकों में खाते खुलवाए थे? तो ये इकतीस दशमलव दो शून्य करोड़ लोगों ने जो है आपके 28 फरवरी 2018 तक जो है खाते खुलवाए थे इस प्रधानमंत्री जनधन योजना के तहत। सुकन्या समृद्धि योजना कब लागू की गई थी? तो 22 जनवरी 2015 को आपकी लागू की गई थी सुकन्या समृद्धि योजना। इंपॉर्टेंट है, आप इसे नोट डाउन कर लीजिएगा। आप कमेंट बॉक्स में हमें बताइए कि यह जो दिन है, चलिए यहाँ पे अगला जवाब यहाँ पे तो लिखा ही गया है, मैं दूसरा प्रश्न आपसे पूछूंगा बाद में। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा जो सुकन्या समृद्धि योजना शुरू की गई थी वह कहाँ से शुरू की गई थी? तो हरियाणा के पानीपत से जो है आपकी सुकन्या समृद्धि योजना शुरू की गई थी। चलिए प्रश्न मैं आपसे पूछता हूँ इसी योजना से कि आपकी जो सुकन्या समृद्धि योजना है <clears throat> इसमें सब मिनिमम, अ, राशि कितनी जमा की जा, की जा सकती है और मैक्सिमम राशि जो है कितनी जमा की जा सकती है इस खाते के अंतर्गत, सुकन्या समृद्धि योजना के अंतर्गत। आपको इसका जवाब कमेंट बॉक्स में बताना है कि जो आपकी सुकन्या समृद्धि खाता योजना है इसमें कम से कम कितनी राशि जमा की जा सकती है और ज़्यादा से ज़्यादा कितनी राशि जमा की जा सकती है, इसका आप जवाब हमें दीजिएगा। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना कब शुरू की गई थी? तो 22 जनवरी 2015 को। इंपॉर्टेंट है, डेफिनेटली आपसे एग्जाम में यह प्रश्न पूछा जा सकता है। अगला प्रश्न है, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना का शुभारंभ कहाँ से किया गया था? तो हरियाणा के पानीपत से किया गया था। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना का मुख्य उद्देश्य क्या था? तो बालिका की उत्तरजीविता, संरक्षण तथा शिक्षा को बढ़ावा देना इस योजना का मेन उद्देश्य था। आप इसे नोट डाउन कर लीजिएगा। अगला प्रश्न है, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ कार्यक्रम किन मंत्रालय मंत्रालयों की संयुक्त पहल के रूप में समन्वित की जा रही है? तो आप ध्यान से याद कर लीजिएगा, यह जो आपकी स्कीम है यह स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय, महिला एवं बाल विकास मंत्रालय तथा मानव संसाधन विकास मंत्रालय के द्वारा चलाई जाती है। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना, प्रधानमंत्री जीवन ज्योति योजना कब शुरू की गई थी? तो 9 मई 2015 को जो है प्रधानमंत्री जीवन ज्योति योजना को शुरू किया गया था। आप हमें एक और प्रश्न का जवाब दीजिए कि यह जो डेट है आपकी 9 मई 2015 को, इस दिन दो अन्य योजनाओं को भी शुरू किया गया, किया गया था, तो आपको उन दो अन्य योजनाओं का नाम हमें कमेंट बॉक्स में बताना है कि यह जो आपकी डेट है 9 मई 2015 को, इस डेट को और कौन-कौन सी योजनाएं शुरू की गई थी। जितने भी मैं प्रश्न आपको पूछ रहा हूँ इन सभी प्रश्नों को मैंने सॉल्व करवाया हुआ क्विज के माध्यम से। इसके अलावा जो मैंने डिटेल्ड वीडियो अपने चैनल पर, अ, योजनाओं का डाला हुआ, उसमें मैंने इन योजनाओं को कवर किया हुआ है। तो अगर आपने हमारे वीडियोज़ को फॉलो किया होगा तो इन प्रश्नों का जवाब आप आसानी से दे सकेंगे। तो इसका जवाब आप हमें कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। तो आपकी जो प्रधानमंत्री जीवन ज्योति योजना, इसके पात्र कौन है? तो वे सभी जिनकी आयु 18 से लेकर 50 वर्ष के हैं, वे सभी लोग इस योजना के पात्र हैं। तो आप इसे याद रखिएगा, 18 से लेकर 50 आयु वर्ग के लोग जो हैं इस योजना के पात्र हैं प्रधानमंत्री जीवन ज्योति के। तो आप इसे याद कर लीजिएगा। मातृत्व लाभ योजना कब शुरू की गई थी? इंपॉर्टेंट है। तो मातृत्व लाभ योजना आपकी शुरू की गई थी इकतीस दिसंबर 2016 से, इंपॉर्टेंट है। मातृत्व लाभ योजना का मुख्य उद्देश्य क्या था? गर्भवती महिलाओं को वित्तीय सहायता प्रदान करना। क्या? तो गर्भवती महिलाओं को वित्तीय सहायता प्रदान करना मातृत्व लाभ योजना का उद्देश्य था। तो इसके बारे में आप याद रखिएगा। <clears throat> Rajiv Gandhi शिल्पी स्वास्थ्य योजना कब शुरू की गई थी? इंपॉर्टेंट है। तो राजीव गांधी शिल्पी स्वास्थ्य योजना आपकी शुरू की गई थी 31 मार्च 2007 को, इंपॉर्टेंट है। प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना कब शुरू की गई थी? तो आपकी जो प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना थी यह 9 मई 2015 को शुरू की गई थी, इंपॉर्टेंट है। और इस योजना के पात्र कौन कौन है आपके प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना के? तो ऐसे सभी बैंक खाता धारक जिनकी उम्र 18 से लेकर 70 वर्ष के बीच है, वे प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना के पात्र हैं। तो आप इसे याद रखिएगा। प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना को प्रारंभ किए जाने की जो अनुमति है केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा कब की दी गई थी? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो 21 मार्च 2015 को जो है प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना को प्रारंभ करने की जो अनुमति है उसको केंद्रीय मंत्रिमंडल के द्वारा दी गई थी। तो 21 मार्च 2015। किस मंत्रालय के द्वारा, किस मंत्रालय के माध्यम से राष्ट्रीय कौशल विकास मिशन की शुरुआत की गई थी? तो कौशल विकास एवं उद्यमिता मंत्रालय के द्वारा इस राष्ट्रीय कौशल विकास मिशन की शुरुआत की गई थी। इंपॉर्टेंट प्रश्न है। दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल योजना का उद्देश्य क्या है? तो ग्रामीण, गरीब ग्रामीण युवाओं की कौशल तथा उत्पादक उत्पादक क्षमता का विकास करना जो है इस दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल योजना का मेन उद्देश्य था। तो आप इसे याद कर लीजिएगा। अगला प्रश्न आपके सामने है, विश्व युवा कौशल दिवस कब मनाया जाता है? तो 15 जुलाई 2015 मतलब मनाया गया पहली बार तो आपका 15 जुलाई 2015 को पहली बार जो है आपका विश्व युवा कौशल दिवस मनाया गया था तथा इसके बाद प्रत्येक 15 जुलाई को आपका विश्व युवा कौशल दिवस मनाया जाता है। तो इसके बारे में आप याद रखिएगा। राष्ट्रीय कौशल विकास मिशन कब शुरू किए, किया गया था? <clears throat> तो 15 जुलाई 2015 से जो है आपका राष्ट्रीय कौशल विकास मिशन शुरू किया गया था। इंपॉर्टेंट है। विश्व का सबसे बड़ा डिजिटल साक्षरता कार्यक्रम कौन सा है? तो प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री ग्रामीण डिजिटल साक्षरता मिशन जो है आपका विश्व का सबसे बड़ा डिजिटल साक्षरता कार्यक्रम है। तो यहाँ पे डिजिटल साक्षरता कार्यक्रम की बात हो रही है, तो प्रधानमंत्री ग्रामीण डिजिटल साक्षरता अभियान आप इसे याद कर लीजिएगा। प्रधानमंत्री ग्रामीण डिजिटल साक्षरता अभियान को केंद्रीय मंत्रिमंडल की मंजूरी कब मिली थी? तो 8 फरवरी 2017 को। इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न है, प्रधानमंत्री ग्रामीण डिजिटल साक्षरता अभियान के तहत कितने ग्रामीण परिवारों को डिजिटल रूप से साक्षर बनाने का लक्ष्य है? तो आप ध्यान से याद कर लीजिएगा, छः करोड़ ग्रामीण परिवारों को डिजिटल रूप से साक्षर बनाने का लक्ष्य है इस प्रधानमंत्री ग्रामीण डिजिटल साक्षरता अभियान के तहत। तो आप इसे याद देखिएगा, छः करोड़ ग्रामीण परिवारों को। राइज योजना का संबंध किससे है? तो आपकी जो राइज योजना है इसका संबंध है स्कूली बुनियादी ढांचे के जीर्णोद्धार द्वारा तथा वर्ष मतलब स्कूली बुनियादी ढांचे का जीर्णोद्धार करना, यानी कि जो आपके स्कूल का बुनियादी ढांचा है उसमें और विकास करना, उसको और व्यवस्थित करना, और इसके अलावा वर्ष 2022 तक शिक्षा में आधारभूत सुधार के लिए जो है आपकी यह जो योजना थी राइज योजना, इसको शुरू किया गया था। प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना की शुरुआत कब की गई थी? 1 मई 2016 को उत्तर प्रदेश के बलिया जिले से। इंपॉर्टेंट, आप इसे नोट डाउन कर लीजिएगा। इसके बाद हाल ही में इसका जो सेकेंड वर्जन है 2.0, यानी कि इसका जो द्वितीय चरण है यह भी शुरू किया गया है उज्ज्वला योजना का। कहाँ से? तो उत्तर प्रदेश का जो महोबा जनपद है, उत्तर प्रदेश के महोबा जनपद से जो है इसका सेकेंड फेज शुरू किया गया है प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना का। तो आप इसे याद कर लीजिएगा। इसका उद्देश्य क्या था प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना का? तो गरीबी रेखा से नीचे जीवन निर्वाह करने वाली महिलाओं को निःशुल्क एलपीजी कनेक्शन देना। आप ध्यान से याद कर लीजिएगा, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना का उद्देश्य था गरीबी रेखा से नीचे जीवन निर्वाह करने वाली महिलाओं को निःशुल्क एलपीजी कनेक्शन देना, इसका मेन उद्देश्य था प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना का। तो आप इसे ध्यान से याद कर लीजिएगा। पहल से क्या तात्पर्य है? तो प्रत्यक्ष हस्तांतरित लाभ से, यानी कि यह कार्यक्रम जो आपका पहल कार्यक्रम था क्यों शुरू किया गया था? तो आपका जो एलपीजी गैस पर सब्सिडी दी जा रही थी, आप ध्यान से याद कर लीजिएगा, एलपीजी गैस पर जो सब्सिडी दी जा रही थी उस सब्सिडी के पैसों तक को जितने भी उपभोक्ता हैं उनके खाते में डायरेक्ट रूप से जमा करने के लिए जो है आपकी इस पहल को शुरू किया गया था। तो आप इसे याद देखिएगा, पहल योजना आपसे एग्जाम में पूछी जा सकती है। और अगला प्रश्न आपके सामने है, पहल योजना एक प्रत्यक्ष लाभ हस्तांतरण योजना है जिसे शुरू किया गया था 1 जनवरी 2015 से। इंपॉर्टेंट है, आप इसे नोट डाउन कर लीजिएगा। पहल योजना जो है आपकी शुरू की गई थी किस उद्देश्य थे? तो आप ध्यान से याद कर लीजिएगा, प्रत्यक्ष लाभ हस्तांतरण के द्वारा एलपीजी उपभोक्ताओं को लाभ प्रदान करना इस पहल योजना का मेन उद्देश्य था, जैसा कि मैंने आपको बताया था। इसके बाद अगला प्रश्न आपके सामने है, अटल पेंशन योजना क्या है? तो अटल पेंशन योजना आपकी है असंगठित यानी कि अनऑर्गेनाइज्ड एरिया में जितने भी कर्मी हैं उनको मासिक निश्चित पेंशन उपलब्ध कराना इस अटल पेंशन योजना का मेन उद्देश्य है। तो आप इसे याद देखिएगा, यानी कि अन अनऑर्गेनाइज यानी कि जितने भी असंगठित क्षेत्र के कर्मी हैं उनको मासिक निश्चित पेंशन उपलब्ध कराना जो है आपका अटल पेंशन योजना का मेन उद्देश्य है। तो इसके बारे में आप याद रखिएगा। और प्रधानमंत्री वय वंदन योजना को जो है केंद्रीय मंत्रिमंडल की मंजूरी कब मिली थी? तो 24 जनवरी 2017 को जो है आपकी प्रधानमंत्री वय वंदन योजना को केंद्रीय मंत्रिमंडल की मंजूरी मिली थी। तो 24 जनवरी 2017, ये डेट आपको रट लेनी है, दिमाग में बैठा लेनी है। प्रधानमंत्री वय वंदन योजना का मेन उद्देश्य क्या था? तो प्रधानमंत्री वय वंदन योजना का मेन उद्देश्य था वरिष्ठ नागरिकों को सामाजिक सुरक्षा प्रदान करना। तो आप ध्यान से याद कर लीजिएगा, वरिष्ठ नागरिकों को सामाजिक सुरक्षा प्रदान करना इस योजना का मेन उद्देश्य था। मानव संसाधन विकास मंत्रालय, जिसका नाम हाल ही में बदल दिया गया है, आपको बताना है कि जो आपका मानव संसाधन विकास मंत्रालय, इसका नाम बदलकर क्या कर दिया गया है। इसके द्वारा छात्रों की भाषा कौशल तथा गणित कौशल में सुधार के लिए कौन सी योजना शुरू की गई है? तो पढ़े भारत बढ़े भारत। तो आप इसे याद रखिएगा, पढ़े भारत बढ़े भारत, ये योजना शुरू की गई थी छात्रों की भाषा कौशल तथा गणित कौशल में सुधार के लिए किसके द्वारा? तो मानव संसाधन विकास मंत्रालय के द्वारा। आपको इस मिनिस्ट्री का नया नाम बताना है कि इस मिनिस्ट्री का नया नाम क्या हो गया है। अगला प्रश्न आपके सामने है, सबके लिए आवास योजना के अंतर्गत किस वर्ष तक प्रत्येक ग्रामीण परिवार को पर्यावरण अनुकूल पक्का मकान उपलब्ध कराने की सरकार का प्रस्ताव है? तो वर्ष 2022 तक सरकार का प्रस्ताव है सभी ग्रामीण परिवारों को पर्यावरण अनुकूल पक्का मकान उपलब्ध करवाने की, तो वर्ष 2022 इसका राइट, राइट आंसर हो जाएगा, आप इसे याद कर लीजिएगा। तथा यह किस योजना के अंतर्गत है? तो प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के अंतर्गत यह डिसीजन लिया गया है। और मेंटर इंडिया अभियान कब शुरू किया गया था? इंपॉर्टेंट है। तो आपका जो मेंटर इंडिया अभियान था इसको शुरू किया गया था 23 अगस्त 2017 को, इंपॉर्टेंट है। मेंटर इंडिया अभियान किसके द्वारा चलाया गया है? तो नीति आयोग के द्वारा चलाया गया है मेंटर इंडिया अभियान, तो आप इसे याद कर लीजिएगा। Maulana Azad national academy for skills, आप ध्यान से याद कर लीजिएगा, Maulana Azad national academy for skills, जिसको शॉर्ट फॉर्म में हम मानस के नाम से जानते हैं, क्या प्रारंभ हुआ था? तो 29 मार्च 2016 को यह प्रारंभ की गई थी आपकी मौलाना आज़ाद क्या है? तो नेशनल अकादमी फॉर स्किल्स, तो आप इसे याद कर लीजिएगा। मानस कार्यक्रम जो है किसके लिए है? तो यह अल्पसंख्यकों के लिए उद्यमशीलता एवं कौशल विकास का कार्यक्रम है आपका मानस कार्यक्रम, तो आप इसे याद कर लीजिएगा। उस्ताद योजना का उद्देश्य क्या है? तो कौशल उन्नयन एवं प्रशिक्षण द्वारा पारंपरिक कला एवं हस्तशिल्प का विकास करना उस्ताद योजना का उद्देश्य है। 14 मई 2015 को उस्ताद योजना कहाँ से शुरू की गई थी? तो आप याद कर लीजिएगा, 14 मई 2015 को उस्ताद योजना शुरू की गई थी आपकी वाराणसी से, यानी कि आपका जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का संसदीय क्षेत्र वाराणसी है, यहीं से 14 मई 2015 को उस्ताद योजना शुरू की गई थी। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। दोस्तों वीडियो को हम यहीं पे रोकते हैं क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा। अगर हम सभी योजनाओं को यहाँ पे कवर करेंगे एक ही वीडियो में तो वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा। तो वीडियो को यहाँ पे रोकते हैं, बाकी की जो योजनाएं आपकी हैं उसको थर्ड पार्ट में हम कंप्लीट करेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। आज की जो योजनाएं मैंने आपको पढ़ाई हैं कम से कम उनको आप याद कर लीजिएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thanks for watching, thank you.